आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व के फिजिक्स का कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हुए हैं, जो एग्जाम में आने की संभावना है। यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, वीडियो को फुल देखिएगा और नए हैं तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशिक पथ बराबर होता है। ऑप्शन ए है अपवर्तनांक गुने पथ लंबाई, अपवर्तनांक बटा पथ लंबाई। ऑप्शन सी है पथ लंबाई बटा अपवर्तनांक। ऑप्शन डी है अपवर्तनांक गुने पथ लंबाई बटा टू। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। क्या हो जाएगा? ए सही इसका आंसर है। प्लांक स्थिरांक की बीमा है, प्लांक स्थिरांक की बीमा है। चलिए इसका आंसर बताइए। इसका आंसर हो जाएगा M L T two inverse, M L T two inverse है। अगला क्वेश्चन है, तीन नंबर क्वेश्चन है, ए मीटर का प्रतिरोध होता है। तो ए मीटर का प्रतिरोध होता है बड़ा, क्या होता है? बड़ा होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, वो क्या है कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता के लिए कौन सा संबंध सही है? तो याद रखिए इसका आंसर हो जाएगा एम बराबर माइनस एल बटा F naught into one plus D बटा एफ ई हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका है, चार नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए, लोहा, पाँच नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, लोहा होता है, तो इसका आंसर होगा लोहा होता है, इसका आंसर है लौह चुंबकीय, लोहा होता है लौह चुंबकीय। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में होती है? तो ये क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन होता है वो क्या होता है, बामर श्रेणी में होता है। एक गर्म तार ए मीटर मापता है, एक गर्म तार ए मीटर मापता है, तो ये क्या होता है, करता है प्रतिवर्ती धारा का मूल माध्य वर्ग माप मान। ठीक है, अब आठ नंबर क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई होती है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की इकाई होती है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके ऊंचाई होते हैं? ऊर्जा की। अगला क्वेश्चन आपका है कि नौ नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, नौ नंबर क्वेश्चन क्या है, सो चिन्ह ये दिया हुआ है किस गेट को निरूपित करता है, तो चिन्ह है वह किस गेट को निरूपित करता है, तो याद रखिएगा एंड गेट को निरूपित करता है। किसको? एंड गेट को। आवेश का बीमा होता है, तो आवेश का बीमा होता है एटी, क्या होता है? एटी होता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिव परमाणु के लिए कौन सा संबंध सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा अर्ध आयु बराबर जीरो दशमलव छः नौ तीन एक गुने औसत आयु। बारह नंबर क्वेश्चन है, व्यक्तिकरण फ्रिज की चौड़ाई होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बीटा बराबर डेल लेमटा बटा डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका है वह चौदह नंबर तेरह नंबर क्वेश्चन है, तेरह नंबर क्वेश्चन है, आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टिका और संग्राहक पट्टिका के आवेशों का उपयोग होता है, योग होता है। ठीक है, तो आवेशित संधारित, आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टिका और संघनक पट्टिका के आवेशों का योग होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शून्य होता है। क्या होता है? शून्य होता है। अब चौदह नंबर क्वेश्चन है, दशमिक संख्या पच्चीस का द्विधारी होता है, तो ऑप्शन में दे दिया है तो आप देख लीजिएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा एक एक जीरो जीरो एक का होल ट्वाइस, ठीक है। किसी एम द्रव्यमान के भी वेग से गतिमान कण का तरंग दैर्ध्य होता है, तो ऑप्शन इसका बी सही आंसर होगा। क्या होगा? बी, लेमडा बराबर एच बटा एम भी। सोलह नंबर क्वेश्चन है, हीरा का अपवर्तनांक करीब होता है, तो हीरा का अपवर्तनांक होता है चार दशमलव, हीरा का अपवर्तनांक होता है दो दशमलव चार दो। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, एक वोल्ट बराबर होता है, तो एक वोल्ट बराबर होता है वन जूल पर कूलम। क्या होता है? वन जूल पर कूलम। अगला अठारह नंबर क्वेश्चन है, तेजी से चलने वाली बीटा किरणें है, तो जो तेजी से चलेगा वह क्या होगा? इलेक्ट्रॉन होगा। क्या होगा? इलेक्ट्रॉन। जो तेजी से चलेगा वह क्या होगा? इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। जो तेजी से चलेगा वह इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक। अब आते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, यौगिक सूक्ष्मदर्शी की नली की लंबाई बढ़ाने से आवर्धन क्षमता घटती है, आवर्धन क्षमता घट जाता है। एक एटॉमिक मास यूनिट बराबर होता है, तो एक एटॉमिक मास यूनिट बराबर होता है एक दशमलव छः गुने दस पर पावर माइनस सत्ताईस के जी, यानी इसका ए सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? ए। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, चुंबक की ज्यामितीय लंबाई तथा चुंबक की लंबाई में संबंध होता है, तो इसका जो संबंध होगा वो होगा एल एम बराबर पाँच बटा छः एल जी, ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, एप्सिलॉन नोट का मात्रक है, तो एप्सिलॉन नोट का मात्रक होगा वो हो जाएगा आपका एफ पर एफ पर मीटर, फोर्स पर मीटर बोल सकते हैं, F M inverse, F M inverse हो जाएगा, ठीक है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, तेईस नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, निम्नलिखित में कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो निम्नलिखित में कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो आप याद रखिएगा कि ध्वनि तरंगे विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, नमन कोण का मान उत्तरी ध्रुव से विद्युत रेखा की ओर जाने पर क्या रहता है? स्थिर रहता है, बढ़ता है, घटता है, पहले घटता है फिर बढ़ता है, तो इसका हो जाएगा घटता है, यानी सी सही आंसर है। निकट दृष्टि दूर करने के लिए व्यवहार किया जाने वाला लेंस है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अवतल लेंस। क्या हो जाएगा? अवतल लेंस हो जाएगा। प्रकाश का वेग महत्तम होता है, तो प्रकाश का वेग महत्तम होता है निर्वात में। विद्युत चुंबकीय तरंगों की प्रकृति होती है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग की प्रकृति अनुप्रस्थ होती है। कैसी होती है? अनुप्रस्थ होती है। ये सही आंसर है। अगला 28 नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, किलोवाट घंटा मात्रक है, किलोवाट घंटा मात्रक है, तो ये हो जाएगा विद्युत ऊर्जा का। किसका है मात्रक? विद्युत ऊर्जा का, विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। किसका मात्रक है? विद्युत ऊर्जा का। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड में लाल रंग का मान होता है, तो लाल रंग का मान होता है दो। क्या होता है? दो, यानी सी सही आंसर है। अपचयी ट्रांसफर में कौन सी राशि घटती है? तो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वोल्टेज। क्या हो जाएगा? वोल्टेज। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, इकतीस नंबर क्वेश्चन ध्यान देखिएगा, ठीक है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, यदि डेल किसी जगह का नमन कोण है तो टेन डेल का व्यंजक होगा, तो इसका आंसर होगा डी, यानी कैपिटल बी इंटू भी बटा कैपिटल बी इंटू एच का होल स्क्वायर, ठीक है। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन, इकतीस नंबर क्वेश्चन है, एल आर परिपथ की प्रतिबाधा होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा रूट अंडर आर स्क्वायर, इसका आंसर हो जाएगा root under R square plus L square omega square, ठीक है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, यदि डेल किसी जगह का नमन कोण है तो टेन डेल का व्यंजक होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डेल बी बट बी भी बटा बी एच, क्या हो जाएगा, बी भी बटा बी एच हो जाएगा, यानी ए सही आंसर है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, बीस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता डायोप्टर में होता है, तो जो बीस मीटर जो सेंटीमीटर फोकस की दूरी है उसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा पाँच, क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित नाभिकों में सबसे कम अस्थायी है, तो निम्नलिखित नाभिक में जो सबसे कम अस्थायी होता है वो होता है एच ई, यानी ए सही आंसर है, ठीक है। चौंतीस के बाद आते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, दो समान धारित्र वाले सांद्रित को समांतर क्रम में जोड़ने पर उसकी समतुल्य धारिता होती है, तो उसके समतुल्य धारिता होता है टू सी, क्या होता है ए, इसका आंसर सही है टू सी होगा, क्या होगा टू सी। अब आते हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन में है, गामा किरणें की तरह होता है, तो गामा किरणें की तरह होता है बीटा किरणें, क्या होते हैं बीटा की किरणें। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, नाभिक का घनत्व लगभग होता है, तो नाभिक का घनत्व लगभग आपका होता है दो दशमलव दो नौ गुने दस पर पावर माइनस सात के जी पर मीटर क्यूब होता है, ठीक है, यानी इसका सही आंसर होगा वह बी होगा, ठीक है। ये क्या है, नाभिक का घनत्व लगभग होता है, तो इसका आंसर होगा दो दशमलव दो नौ गुने दस पर पावर सत्रह के जी पर मीटर क्यूब, क्या हो जाएगा, नाभिक का घनत्व लगभग होता है, तो नाभिक का घनत्व लगभग दो दशमलव दो नौ गुने दस पर पावर सत्रह के जी पर मीटर क्यूब होगा, यानी इसका सी सही आंसर क्या है, सी सही आंसर है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, लॉरेंट्ज बल के लिए कौन सा व्यंजक सही है, तो लॉरेंट्ज बल के लिए कौन सा व्यंजक सही है, तो आप याद रखिए वेक्टर एफ बराबर Q into vector E plus vector B into B vector में है, ठीक है, तो ये इसका ये सही हो गया। अगला क्वेश्चन है उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए कि नाभिक से अल्फा कण उत्सर्जित होने पर परमाणु संख्या कितना से घटता है, तो परमाणु संख्या वह कितना से घटेगा, तो इसका परमाणु संख्या है वह घटेगा तीन से, किससे घटेगा, तीन से, ठीक है, सी सही, किससे घटेगा, तो इसका क्या है दो से, किससे घटेगा, दो से, इसका दो सही आंसर है, क्या है दो सही आंसर है।
दो सही आंसर है। क्या है? दो सही आंसर है इसका। अब आते हैं चालीस नंबर, पी टाइप अर्धचालक में मुख्य धारा वाहक होते हैं। तो पी टाइप अर्धचालक में मुख्य जो धारा वाहक होता है वह होता है आपका छिद्र। क्या होता है? छिद्र। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, कैथोड किरणें होती है। तो कैथोड किरणें होती है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉन होते हैं। कैथोड किरणें एक तरह के इलेक्ट्रॉन होते हैं। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक वोल्ट पर मीटर होता है? तो आंसर याद रखिए विद्युतीय क्षेत्र का। क्या होता है? विद्युतीय क्षेत्र, यानी डी सही आंसर है। इस वीडियो में यहीं तक रहने थे। वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों को बताइएगा।